और इसी बीच जमू कश्मीर से बेहाद दुखत खबर अनन्तनाग में एक और जवान शहीद हो गया अनन्तनाग में लापता जवान का शब मिला है इलाके में सेना का सर्च उपरेशन लगातार जा रही है बड़ी खबर है सुरक्षा बलो ने पूरे इलाके को घेरा हुआ है सेना लगातार सर्च उपरेशन वहाँ पर चला रही है आतंकियों की तलाश में और इसी बीच एक अफसोस का खबर ये मिली है कि जो जवान लापता हुआ था उसका शब मिला अनंत नाग एंकाउंटर से जुड़ी एक बड़ी खबर सेना का वहाँ पर सर्च उपरेशन जा रही है लगातार आतंकियों की तलाश कर रही है सेना हमारे संबाद दाता आसिफ खुरेशी इस वक्त हमारे साथ पॉल लाइन पर जुड़ चुके हैं आसिफ क्या ताजा सूचना मिल रही है आपको आद्या के सुरक्षा बलू की तासर जो जानकारी आप साजा की गई है कि राज पर चले तलाशे अवियान के बाद एक और स्वक को पॉट किया गया है जगर से कुछ मीटर के दूरी पर जहां पर तीन शव बरामत किये गए चौपरेशन लगाता आज तिसरे दिन भी जारी है आज से पर चड़के से ही जब सर्च ऑपरेशन थे से शुरू किया गया तो इस चाव को स्पॉट किया गया जिसके बाद अनतनाग एंकाउंटर में सहीद होने वाले जवानों की सादाद चार हो गई है पहले करनल मेजर और जेस्प रैंक के अधिकारी के बाद ये एक जवान की पिच्चु के बाद जो है आंग्डा बढ़के चार हो गया है और अभी भी मिलिटेंट के सलाब जो है ऑपरेशन जारी है पत्रकारता का मतलब है सही जानकारी इकठा करना और तत्थे बताना पत्रकारता जितने महत्वपून दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जुरूब है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम होगा जगविंदर पत्याल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट सुबवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ एबीपी निउस पर एबीपी निउस आपको रखे आगे एबीपी निउस आपको रखे आगे